22 September 2022 के The Hindu Analysis में आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक रूप से स्वागत है। This is Curiously Education official channel of Prashant Mavani. दोस्तों, अगर आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए, राइट। कल तक मैं आपको टाइम और डेट बता दूंगा। होपफुली सैटरडे है, टेंटेटिव, अभी फाइनल नहीं है, लेकिन टेंटेटिव एक डेट डे ये है कि सैटरडे इवनिंग को, राइट, लगभग नौ बजे we are going to have a live discussion, right. एक लाइव इंटरेक्शन होगा, इनफॉर्मल uh, होगा, right. Will talk about various different things और आपके जो भी प्रश्न हैं वो आप ये प्रश्न पूछ भी सकते हैं। तो नए स्टूडेंट्स आप क्या करें, आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाइए, कमेंट सेक्शन में ये लिंक है, राइट, इस पर क्लिक कीजिए। सबसे पहले तो आपको टेलीग्राम ऐप जो है वो डाउनलोड करना है और टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करने के बाद लॉग इन और सारी चीज़ें हो जाए, उसके बाद आप इस लिंक पर क्लिक करें और डायरेक्टली आपको ये मेरी चैनल जो है वो मिल जाएगी, Curiously Education, और उसमें एक पिन कमेंट है, उस पर क्लिक करें और आपको वो जो चैट ग्रुप है उसको भी आप ज्वाइन कर पाएंगे, तो उसमें आपको अपडेट मिल जाएगी। वैसे टेलीग्राम की जो चैनल है उस पर भी आपको अपडेट जो है वो कल शाम तक मिल जाएगी कि हम लाइव इंटरेक्शन जो है वो कब करने वाले हैं, ठीक है। आज हमारे टेबल पर हैं पांच important topics. A network for closer regional ties, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, right, very very important topic. Dangerous, ये Gati Shakti और जो National Logistics का जो हमारा प्लान है ना, उसके साथ जुड़ा हुआ ये टॉपिक है। डेंजरस मोमेंट ये रशिया के साथ जुड़ा हुआ है। Climate change in our world, बहुत अगेन बहुत ही आउटस्टैंडिंग, बहुत ही इंटरेस्टिंग आर्टिकल है। ट्रेड टैक्टिक्स ये हमारी नई फॉरेन पॉलिसी के साथ जुड़ा हुआ है। And a great show is about Supreme Court के जो लैंडमार्क जजमेंट है, तो इनकी प्रोसीडिंग्स जो है वो लाइव करने की बात जो है वो Supreme Court ने बताई है, तो इसमें भी बहुत सारी चीज़ें हमें सीखने को मिलेगी। तो let's start with the first one, a network for closer regional ties. दोस्तों, थर्टींथ अक्टूबर 2021 की बात है जब भारत ने Gati Shakti या फिर Gati Shakti का जो दूसरा नाम है that is National Infrastructure Master Plan, इसको लॉन्च किया। और सेवनटीन्थ September 2021 की बात है जब National Logistics Policy NLP को अनाउंस किया गया, लॉन्च किया गया। अब दोनों आप देखिए यहाँ पर भी लॉजिस्टिक्स जो है, लॉजिस्टिक्स यानी कि सामान जो है वो एक जगह से दूसरी जगह पर, सिर्फ सामान नहीं, सामान के साथ साथ लोगों को भी यहाँ से वहाँ अगर आपको सेंड करना है, भेजना है, उनको ट्रैवल करना है, तो you need good logistics, और लॉजिस्टिक्स के लिए आपको चाहिए अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर, राइट। तो ये दोनों चीज़ें जो हैं, दोनों ये Gati Shakti, अब मैं इसको सिर्फ कहूँगा Gati Shakti एंड एनएलपी, ठीक है। तो आप समझ जाना कि मैं इसकी और इसकी बात कर रहा हूँ।
दोनों जो है वो इंटर रिलेटेड पिलर्स हैं, दोनों एक दूसरे के बिना। मीन्स आपके पास लॉजिस्टिक्स हैं और अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर और लॉजिस्टिक्स डेवलपमेंट नहीं है तो भी आप फुल पोटेंशियल तक नहीं पहुंच पाएंगे। तो ये दोनों जो हैं Gati Shakti और एनएलपी, अगर इनको प्रॉपरली इंप्लीमेंट किया जाए तो इसका फ़ायदा ये होगा कि हमारा देश जो है वो और ज़्यादा प्रोडक्टिव बन जाएगा, चीज़ें और ज़्यादा एफिशिएंट हो जाएगी और हमारी इकोनॉमी जो है वो ग्लोबली और ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हो जाएगी। Gati Shakti के साथ जुड़े हुए कुछ फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। Hundred trillion dollar, pardon, hundred trillion rupees का ये प्रोजेक्ट है और इसका मेन लक्ष्य क्या है? इसका मेन लक्ष्य जो है वो ये है कि एक होलिस्टिक तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड करना और एक सेंट्रलाइज्ड डिजिटल पोर्टल इसमें तैयार की गई है। सोलह सेंट्रल मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट्स जो हैं वो इसमें इन्वॉल्व हैं और सारा जो आपका Gati Shakti का जो प्रोजेक्ट है, प्लान है, वो सारी चीज़ें जो हैं वो डिजिटल बोर्ड पर इसको देखा जा सकता है, कहाँ पर कौन सा प्रोजेक्ट पहुँचा है, कहाँ पर स्टार्ट हुआ, ये सारी चीज़ें जो हैं उसका ट्रैक रखा जाता है। Railways, roads, port, waterways, airports, mass transport, logistics infrastructure, ये सारी चीज़ें कवर करता है। इसी के साथ साथ भारतमाला, भारतमाला रोड्स के साथ जुड़ा हुआ है, राइट, सागरमाला पोर्ट्स के साथ, उड़ान एयरवेज के साथ, BharatNet internet connectivity, railway expansion और इनलैंड वाटरवेज एक्सपांशन। देखिए यहाँ पर एक चीज़ का डिफरेंस समझ लीजिए। इनलैंड वाटरवेज जो है तो ये नदियों के माध्यम से कम्यूट करने की बात है और भारतमाला, देखिए पार्डन, ये जो सागरमाला है, सागरमाला जो है वो ओशियन ट्रेड के लिए है, ocean as well as sea trade के लिए। ओशियन सी ट्रेड यानी कि इर्द गिर्द का जो नज़दीक का एरिया है that is called sea trade, and ocean trade is कि आप दूसरे कॉन्टिनेंट, दूसरे बहुत दूर वाले देशों तक पहुंचते हैं, तो that is called ocean trade, right. तो एक छोटी सी चीज़ आपको पता होनी चाहिए, तो I thought let me clearly explain you. अब बात करते हैं एनएलपी के कुछ फीचर्स के बारे में। ये मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी नेटवर्क है। What is exactly multi modal connectivity network? अब देखिए एक जगह है, लेट्स से कि एक मुंबई की बात करते हैं हम, लेट्स से मुंबई, राइट। तो मुंबई में पोर्ट है, पोर्ट के साथ साथ एयरपोर्ट है, एयरपोर्ट के साथ साथ वहाँ के वहाँ ट्राम है, ट्रेन पहुँचती है, रोड के माध्यम से पहुँच सकते हैं। तो एक ऐसा National Logistics Policy जो है वो ये करना चाहती है कि एक ऐसा multi modal connectivity network create किया जाए कि I give you one example. For example Heathrow का जो एयरपोर्ट है, राइट, जो लंदन का एयरपोर्ट है, तो उसमें ऐसी फैसिलिटी है कि आप जैसे ही प्लेन में लैंड करते हैं वहाँ पर, तो वहाँ की कुछ ट्रेन्स जो हैं वो आपको बहुत, means you can understand, Heathrow बहुत बड़ा एयरपोर्ट है एंड सिटी के बहुत बाहर है, लेकिन वहाँ से बाहर है, लेकिन फिर भी वहाँ पर आपको अंडरग्राउंड टनल और ट्रेन मीन्स ये जो कहता है ना ट्रेन मिल जाती है कि वो आपको सिटी तक पहुंचा देगी। Same thing goes with bus. तो ये क्या हुआ कि वहाँ पर कनेक्टिविटी अच्छी है। Just a small example. तो अगर पोर्ट्स हैं वहाँ पर एयर कार्गो अवेलेबल हैं, रेल कार्गो अवेलेबल हैं, रोड के माध्यम से आप चीज़ों को ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जब एक दूसरे के साथ कनेक्ट होती है तो इसको कहते हैं मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी नेटवर्क। इससे गुड्स यानी कि सामान, सेवाएं और लोग जो हैं वो पूरे देश में ईजीली ट्रैवल कर पाएंगे, ईजीली मूवमेंट होगा इसका। और टारगेट जो है वो ये रखा गया है कि फ़िलहाल हमारे देश में क्या है कि लॉजिस्टिक्स और सप्लाई चेन का जो खर्च है दैट इज़ ट्वेल्व परसेंट और ग्लोबल एवरेज जो है दैट इज़ एट परसेंट. बहुत सारे देश ऐसे हैं जिनका एवरेज फोर परसेंट है, फाइव परसेंट है। तो जस्ट इमेजिन कि एक सौ रुपये की चीज़ जो होती है हमारे देश में जो पैदा की जाती है तो उसमें बारह रुपये जो हैं वो तो ट्रांसपोर्ट और इन सारी चीज़ों का खर्च है। और दूसरी तरफ कुछ ऐसे let's say कि यूरोप के कुछ देश हैं तो यूरोप में वही सौ रुपये की चीज़ जो है तो उसमें ये ट्रांसपोर्ट का खर्च जो है वो आठ रुपये है, राइट। तो ये चार रुपये का जो डिफरेंस आ रहा है तो यूरोप वही प्रोडक्ट जो है वो नाइन्टी सिक्स रुपीज़ में बेचेगा और भारत का वही प्रोडक्ट जो है वो सौ रुपये में। तो लोग कौन सा ज़्यादा खरीदेंगे? नाइन्टी सिक्स वाला ज़्यादा खरीदेंगे। तो क्या हुआ कि यूरोप जो है ट्रांसपोर्ट उनका अच्छा है, लॉजिस्टिक्स अच्छा है, तो इसकी वजह से वो और ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हो गया। You know what I mean. अब दोस्तों इसमें सरकार का क्या प्लान है कि सरकार मीन्स ये जो एनएलपी है पर्टिकुलरली, तो उसमें ये कहा गया है मीन्स एक इसका गोल ये रखा गया है, गोल है राइट, कि गोल हम इंटरनेशनल ट्रेड जो है उसको और ज़्यादा बूस्ट करेंगे। अब ये गोल तो अच्छा है राइट, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन यहाँ पर it's like it reminds me of कि अमेरिकन जो कार बनाते थे और जापानीज जो लोग बनाते थे तो एक डिफरेंस था। अमेरिकन कार में ये डिफरेंस था, अभी नहीं है लेकिन एक वक्त था जब ये चीज़ थी, जब कार इंडस्ट्री की शुरुआत हुई, ये जो car industry in the sense के जब वो फैक्ट्रीज में बड़ी मात्रा में कार बनने लगी तो अमेरिकन कार्स जो हैं उसमें डोर का जो फिटिंग होता था तो उसके लिए उसमें मीन्स कार बन गई और एंड में जो डोर्स ऐड होते थे उसमें दरवाजे को लगाया जाता था, तो दरवाजे जो हैं वो ऐसा नहीं थे कि अच्छी तरीके से फिट हो जाते थे, उसमें कुछ प्लस माइनस आपको करना पड़ता था। तो ये एक मेहनत का काम जो है वो चल रहा था वहाँ पर। अब जब यूएसए के कार मेकर्स जापान के फैक्ट्रीज की विजिट पर गए तो वहाँ पर ऐसी कोई चीज़ नहीं थी, वहाँ पर डोर्स जो हैं वो आराम से लास्ट में फिट किए जाते थे और कार जो है वो, तो यूएसए वाले पूछ रहे थे कि आपने वहाँ पर कोई रखा नहीं है मीन्स के डोर फिट, सारे डोर मीन्स आप चेक करते हो? तो बोला हाँ चेक करते हैं, हमारे तो डोर एक ही टाइम में परफेक्टली फिट हो जाते हैं। तो बोला ऐसा कैसा है? उन्होंने कहा कि हमने डिज़ाइन पर फोकस किया है, हमारी डिज़ाइन जो है डिज़ाइन लेवल पर ही हमने इतनी मेटिकुलस तरीके से काम किया है कि फिर डोर जो है वो ईजिली फिट हो जाए।
तो ये पूरा जो एग्जाम्पल मैंने आपको दिया है, ये एग्जाम्पल इसलिए है क्योंकि सरकार ने ये गोल रखा है इंटरनेशनल ट्रेड का। अब इसमें कोई गलत गोल नहीं है, लेकिन द थिंग इसके डिज़ाइन में तो ये है ही नहीं। इसकी डिज़ाइन जो है पूरी ऐसी होनी चाहिए ये Gati Shakti और एनएलपी की कि ये इंटरनेशनल ट्रेड को, हमारा जो इंटरनेशनल ट्रेड है, हम जो चीज़ें और ज़्यादा बेचना चाहते हैं और जो चीज़ें हम हमारे देश में लाना चाहते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट्स जो है उसको और ज़्यादा ईजी बनाए, तो ये डिज़ाइन फीचर होना चाहिए, सिर्फ गोल रखने से कुछ नहीं होगा। आई होप आपको इसका जो कोर पॉइंट है वो समझ में आ गया होगा। और अगर इंटरनेशनल ट्रेड आपको करना है तो सबसे पहले तो आप you know regional level पर, यहाँ पर ये नेपाल, भूटान, अभी इस साइड नहीं जा रहा हूँ, सार्क के देशों की बात नहीं कर रहा हूँ, ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान को छोड़ देते हैं। Nepal, Bhutan, Bangladesh, right, Myanmar, Thailand, Sri Lanka, Maldives, ये देश हैं। तो बिम्स्टेक के जो देश हैं, और मैं कहूँगा बिम्स्टेक के देशों से पहले भारत जो है वो दूसरे नेपाल और भूटान है, बांग्लादेश है, श्रीलंका है, तो ऐसे देशों के साथ पहले हम रीजनल इंटीग्रेशन तो कर ले। और यहाँ पर रीजनल इंटीग्रेशन जो है वो भारत की लीडरशिप के बिना नहीं होगा। अगर भारत एक स्टैंड लेगा ये सब कॉन्टिनेंट में, तो ये चीज़ जो है वो मुमकिन है। तो हम हमारे नेबर्स से अगर स्टार्ट करें तो बिम्स्टेक में इसको फिर उसके बाद पहले नेबर्स से, फिर इसके बाद बिम्स्टेक में बिम्स्टेक में इसको एक्सपांड किया जाता है। बिम्स्टेक का फुल फॉर्म क्या है कमेंट सेक्शन में बताइए। एक बहुत ही ईजी प्रश्न पूछा है एंड आई एक्सपेक्ट बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो वीडियो देखकर ऐसे ही चले जाते हैं। मैं अगर प्रश्न पूछ रहा हूँ तो उसका आंसर जो है वो देना इंपॉर्टेंट है आपके लिए। You know what I mean कि फिर आप ऐसा मत सोचिए कि कोई और लिखेगा और मैं आ, उसको पढ़ लूँगा और मुझे पता चल जाएगा, ऐसा नहीं होगा। एंड एनीवे, चलो तो सबसे पहले हम ट्रांसपोर्ट कनेक्टिविटी से स्टार्ट कर सकते हैं, राइट। भारत एक ट्रांजिट देश बन सकता है इस रीजन में कि लेट्स से नेपाल को कोई सामान जो है वो श्रीलंका को भेजना है, तो नेपाल डायरेक्टली तो एयरवेज के माध्यम से भेजेगा तो पॉसिबल नहीं होगा, तो वाया इंडिया या फिर वाया इंडिया बांग्लादेश और फिर ये पोर्ट से यहाँ पर, या फिर कोलकाता से श्रीलंका भेजा जाए। श्रीलंका का कोई सामान भूटान को चाहिए, भूटान का सामान कोई चाहिए, तो भारत ऐसे एक ट्रांजिट कंट्री के तौर पर स्टार्ट करे और धीरे धीरे फिर हम बड़े लेवल पर जा सकते हैं। वाटरवेज डेवलपमेंट, हमारे देशों में ये चार देशों के बीच में कितनी सारी inter connected as well as सब ये जो कहते हैं ना cross border trans boundary rivers हैं। चार देश यहाँ पर हैं, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया और नेपाल, बीबीआईएन। तो बीबीएन बीबीआईएन वालों ने पहले रोड वाला भी किया था कि रोड जो है उसके माध्यम से कनेक्टिविटी हो, भूटान के ट्रक्स यहाँ पर आ सके, हमारे ट्रक्स वहाँ पर जा सके, ये सारी चीज़ें जो हैं। अब उसके डिटेल्स में नहीं जा रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर हमें वाटरवेज को और ज़्यादा डेवलप करने की ज़रूरत है इन चार देशों के बीच में।
रिवर ट्रांसपोर्ट नेटवर्क जो है एक बार एक्सपांड होगा, जो एग्जिस्टिंग है उसका एक्सपांशन किया जाएगा, नए पोर्ट्स डेवलप किए जाएंगे, तो जो गोल्स हमने कहा कि कॉस्ट जो है वो कम हो जाएगा और यही अनुभव जो है वो हमें कोस्टल शिपिंग और ओशन गोइंग ट्रेड में भी काम आएगा। NLP includes the setting up of modern warehousing and logistics facilities at nodal points across India. ये एनएलपी जो है उसमें ये भी है कि हम वेयर हाउसिंग की फैसिलिटी और लॉजिस्टिक फैसिलिटीज़ जो है वो अलग अलग पॉइंट्स भारत के हैं वहाँ पर इनको डेवलप किया जाएगा। तो यही चीज़ जो है वो हम हमारे let's say B B I N के जो देश हैं या फिर बी बी एन, भूटान, बांग्लादेश और नेपाल में अब ये कर सकते हैं, कुछ ऐसे पॉइंट्स बना सकते हैं, वेयर हाउसिंग और लॉजिस्टिक्स की फैसिलिटी वहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं, तो इंटर ट्रेड जो है वो काफ़ी, इंट्रा ट्रेड या फिर इंटर ट्रेड जो है वो काफ़ी अच्छा हो जाएगा। The expansion of uh, rail services and the greater utilization of water transportation and reducing the salience of road transport are important for enhancing energy security, combating climate change. अगर हम रेल सर्विस का एक्सपांशन करते हैं, वाटर ट्रांसपोर्टेशन का एक्सपांशन करते हैं, तो रोड का इस्तेमाल कम करना पड़ेगा, तो एनर्जी सिक्योरिटी भी रहेगी और climate change को भी फाइट कर पाएंगे, क्योंकि सबसे आ, कम फ्यूल यूज़ करता है वाटरवेज, उसके बाद आता है रेलवेज और उसके बाद आता है रोडवेज। सबसे ज़्यादा भी नो कि एयरवेज कंज्यूम करता है, लेकिन सबसे कम वाटरवेज करता है, तो फ्यूल भी बच जाएगा और पैसे भी बच जाएंगे और कॉस्ट भी कम हो जाएगा। लेकिन ये सारी चीज़ों के लिए डिप्लोमेटिक इनिशिएटिव की ज़रूरत है, फोकस्ड डिप्लोमेटिक इनिशिएटिव, राइट। और ये हमारे देश की जो पॉलिसी है Neighbourhood First Policy, इसका की पिलर, इनफैक्ट की पिलर्स बन सकते हैं ये Gati Shakti and this NLP, ये दोनों चीज़ें जो हैं ये दो इंपॉर्टेंट पिलर्स बन सकती हैं। तो I hope ये एक यूनिक टॉपिक जो है ये समझ में आ गया होगा। इसमें कोई डाउट है do let me know in the comment section. Now let's move on to the next one, dangerous moment. The Hindu का ये आर्टिकल है। रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन साहब ने अनाउंस किया है partial troops mobilisation. The thing is, उन्होंने अपने कुछ सिविलियंस को भी कहा है कि कुछ एरियाज जो हैं उनको छोड़कर चले जाइए। और ये भी स्टेटमेंट में पढ़ रहा था कि व्लादिमीर पुतिन ने ये कहा कि न्यूक्लियर की जो हमने बात बताई है ये ब्लफ नहीं है, ये सिर्फ डराने के लिए या फिर कोई ऐसा, it's not के ऐसा कोई ब्लफ नहीं किया जा रहा है, हो सकता है कि उसके बटन्स को भी प्रेस किया जाए। तो ये बहुत ही डेंजरस टर्न ले रहा है ये पूरा जो यूक्रेन और रशिया के बीच में जो वॉर वॉर चल रहा है। और ये जो स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन यूक्रेन में जो उन्होंने पहले ऐसा लग रहा था कि एक लिमिटेड समय के अंदर सारी चीज़ें जो है वो सॉर्ट आउट हो जाएगी। It had mobilized more than 1,50,000 troops, right, and ordered a sharp thrust in Ukraine from multiple fronts on 24th February. 24th February को क्या हुआ, 1,50,000 जितने ट्रूप्स जो हैं वो अलग अलग जगहों से एंटर करते हैं यूक्रेन में, और क्या तबाही हुई ये सारी चीज़ें आप जानते हैं, तो उन सारी चीज़ों में मैं नहीं जा रहा हूँ। लेकिन हम सब जानते हैं कि ये जो अलग अलग रीजन्स जो रशिया के पास आ चुके थे, तो कुछ ऐसे रीजन्स हैं जो यूक्रेन के पास अब वापस आ चुके हैं। तो यूक्रेन ने फाइट जो दी है वो काफ़ी अच्छी फाइट दी है, राइट। एक यूक्रेनियन काउंटर ऑफेंसिव जो है वो काफ़ी सही रहा है। मीन्स ऐसा लग रहा था कि यूक्रेन कुछ ही समय में हार जाएगा, लेकिन इसने टेबल टर्न करने की कोशिश तो पूरे पूरी की है। प्रो रशियन सेपरेटिस्ट जो हैं, लुहांस्क रीजन है, दोनियात्स्क हैं, फिर खैरसोन रीजन है, ज़ेपोरोजिया है, तो ये सारी जगहों पर अब ये प्लानिंग चल रही है कि एक रेफरेंडम किया जाए और रशिया के you know ये यहाँ के लोग तो रशिया को ही वोट देंगे, तो ये फिर इवेंचुअली रशिया का पार्ट जो है वो बन जाएगा, जैसे क्राइमिया या फिर क्रीमिया बन गया था 2014 में। आठ महीने हो चुके हैं, राइट, और ऐसा लग रहा था कि पहले ये यूक्रेन को डी मिलिटराइज किया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। यूक्रेन के पास और ज़्यादा एडवांस्ड वेपन्स जो हैं वो आ चुके हैं from USA and Europe of course, और नेटो जो है या और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन गया है, इन द सेंस के नेटो ने मिलकर ये पैसे प्रोवाइड किए और हथियार प्रोवाइड किए, और दो नए देश जो हैं वो भी नेटो को ज्वाइन करने वाले हैं, और उसमें से एक देश जो है वो रशिया के साथ एक बहुत ही लंबी बॉर्डर भी शेयर करता है नॉर्थ में। तो ये दोनों देशों के नाम क्या है बताइए कमेंट सेक्शन में। This is question number two for you. Faced with battlefield setbacks, sanctions and geopolitical challenges, Mr. Putin believes escalation is the way forward. उनको पता है कि अब उनको you know बहुत सारी जगहों पर मिलिट्री वाइज बहुत सारी जगहों पर हार हुई, सैंक्शंस लग गए, जियोपॉलिटिकल चैलेंजेस हैं, तो अब वो क्या करेंगे, वो एस्केलेशन, एस्केलेशन यानी कि चीज़ों को एक नए लेवल पर ले जाएंगे और ज़्यादा एग्रेशन जो है वो दिखाएंगे, तभी जाकर दुनिया जो है वो उनके साथ सॉफ्टली बात करेगी। When I say दुनिया, I mean to say Western world. I hope things are clear. Let's move on to the next one. दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, राइट। ये आर्टिकल, ये टॉपिक जो है बेसिकली, ये टॉपिक के बारे में मैं कुछ आपको इंटरेस्टिंग बातें बताऊंगा, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप चीज़ जो है ये चेंज जो हो रहा है, climate change वाला चेंज नहीं, एक दूसरा चेंज है जो हमारे जीवन में हो रहा है because of climate change. तो इस चेंज को आप खुद ऑब्जर्व कीजिए और ये करते ही जाना है आपको। ये एक it's like a you know mobile app आपने डाल दिया, बार बार आप हर रोज, I am not saying, लेकिन keep it there in the background, कभी भी आपको इसका इस्तेमाल करना पड़े। आप देखेंगे बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो चेंज हो रही हैं because so many things are changing the world and number one is climate change. Pakistan में क्या हुआ, फ्लड्स की वजह से कितना भारी नुकसान हुआ, और कहते हैं कि climate change की वजह से बारिश जो है वो 50% मैग्नीफाइड हो गई। और ये बात इसलिए हमें समझनी है क्योंकि पाकिस्तान जो है उसके बारे में कुछ दिनों पहले जो एंटोनियो गुटरेस साहब हैं उन्होंने क्या कहा था कि was looking at the future. Pakistan is a sort of window कि पाकिस्तान में जो हुआ वो एक खिड़की बाहर जब उन्होंने जाकर देखा तो उनको भविष्य नजर आया। इस प्रकार की बात उन्होंने कही कि भविष्य में इसी प्रकार की चीज़ें जो हैं वो हमें देखने को मिलेगी because of climate change. Agriculture की जो सोइंग पैटर्न है वो अब चेंज हो गई है। फॉरेस्ट फायर्स होने लगे हैं और बहुत बड़ी मात्रा में होने लगे हैं। ब्रिटेन, राइट, इंग्लैंड जो है अभी कुछ महीनों पहले की बात है तो वो उतना ज़्यादा गर्म था जैसे भारत की जो समर होती है उतनी ज़्यादा गर्मी वहाँ पर थी। 35 प्लस टेम्परेचर पहुँच गया था, 35 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा, and it is too much for Britain. Himalayan glaciers जो हैं वो पिघलने लगे हैं। जाइगेंटिक एंटार्क्टिका की जो आइस की बिट्स हैं वो टूट रही हैं, बिखर रही हैं। सी लेवल जो है वो राइज होने लगा है और बटरफ्लाइज से लेकर बीवर्स जो हैं वो वार्म जोन से कोल्ड जोन में जाने लगे, माइग्रेट होने लगे हैं। तो climate change जो है वो एक सबसे बड़ा चैलेंज है सर्वाइवल का इन ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी। और climate change की वजह से आया है नेट ज़ीरो। और नेट ज़ीरो जो है तो it's about you know carbon emission जो है उसको ज़ीरो कर देना। तो ये नियर यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस इसको मिल चुका है। और अब नेट ज़ीरो की वजह से और ये climate change की वजह से बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो चेंज हो रही हैं, राइट। अब देखिए energy sector, transport sector, construction, heavy industry, हर जगह पर चेंज हमें नज़र आ रहा है। ये चेंज जो है ये अपॉर्चुनिटीज़ भी हमारे लिए क्रिएट कर रहे हैं। सोलर पैनल्स का बिजनेस, बैटरी का बिजनेस, राइट, अगर हम कहें इलेक्ट्रॉनिक चिप मेकिंग, तो ये सारी चीज़ें जो हैं इसका बिजनेस जो है अब और ज़्यादा बूस्ट होने लगा है। एंड जस्ट स्मॉल रिमाइंडर, अगर आप शेयर मार्केट और इन सारी चीज़ों में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो ये सारी नॉलेज आपको वहाँ पर भी काम आएगी, क्योंकि आपको पता चलेगा कि कौन सी कौन सी चीज़ें जो हैं उसका फ्यूचर अच्छा है। तो सोलर पैनल्स का, बैटरीज़ का, चिप मेकिंग कंपनीज का फ्यूचर अच्छा है, तो आप उस हिसाब से अपने पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। I don't invest in share market, right, in the sense कि मैं कोई ऐसा ट्रेडर नहीं हूँ, uh, तो लेकिन कुछ लोग होते हैं, राइट, शेयर में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट होता है उनका, तो आप उस हिसाब से फिर अपने आप देख सकते हैं। नए हाइड्रोजन पाइपलाइंस जो है वो पुराने गैस और ऑयल के पाइपलाइंस को चेंज करेंगे। चार्जिंग स्टेशंस आने वाले समय में हर जगह पर अवेलेबल होंगे। और छोटी बड़ी सारी इंडस्ट्री, राइट, कैसे आप ग्रीन एमोनिया से you know fossil fuel के बिना स्टील का पैदा स्टील को पैदा करेंगे, स्टील की मैन्युफैक्चरिंग होगी। और आज से कुछ समय के बाद इकोनॉमी जो है उसको हम मीन्स आपको आज की जो इकोनॉमी है, मीन्स आज से 20-25 साल पहले चले जाइए और आज की इकोनॉमी देखिए, आपको बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। Same thing goes for the future as well. आने वाले समय में इतना बड़ा बदलाव होगा कि हमें हम आज के ज़माने को फिर पीछे मुड़कर देखेंगे तो लोग अच्छा हम ऐसे काम कर रहे थे, आज टोटली डिफरेंट है।
एंड बड़ी बड़ी कंपनीज को देखिए आप, अदानी हमारे देश में, टाटा, रिलायंस और दूसरी बड़ी बड़ी कंपनीज जो हैं उनके जो बड़े बड़े प्लान्स अनाउंस किए जाते हैं वो climate change के साथ ही जुड़े हुए होते हैं। कहीं पर सोलर पैनल लगाई जा रही हैं, कहीं पर ईवी का प्रोजेक्ट डाला जा रहा है। तो ये बड़ी कंपनीज जो हैं उनको पता है कि यही सारी चीज़ें जो हैं फ्यूचर में चलने वाली हैं। इलेक्ट्रिक कार्स, स्कूटर्स, राइट, जो रेलवेज़ हैं वो कंप्लीट इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन इसका किया जाएगा। सोलर और विंड एनर्जी फार्म्स बड़े बढ़ाए जा रहे हैं। ग्रीन हाइड्रोजन का प्रोडक्शन जो है वो और ज़्यादा होगा। ट्रेडिशनल बिजनेसेस जो है वो और ज़्यादा ग्रीन होने लगे हैं और होते जाएंगे। और ज़्यादा से ज़्यादा रिसाइकल करना, कम क्रिएट करना, create less and recycle more, become less material intensive, ये चीज़ें। शिपिंग की बात करें, शिपिंग इंडस्ट्री अब यहाँ तक सोचने लगी है और यहाँ तक सोचना नहीं, इन्होंने स्टार्ट भी कर दिया है कि जो पेंट लगाया जाता, जो कलर किया जाता है शिप को, तो वो इतना स्मूथ किया जाता है कि उसका कम घर्षण हो पानी के साथ, यानी कि वो कम फ्यूल में ज़्यादा ट्रैवल कर सके। और डेली कम्यूट जो है वो अंत, उसका अंत आने वाला है। वर्चुअल मीटिंग्स होगी, telemedicine, e education, e banking. Last time आप कब बैंक पर गए थे? मीन्स आप, आप बैंक में जॉब कर रहे हैं तो I am not talking about that. हमारे I think Rahul Vajpayee जो है वो बैंक में काम करते हैं, तो उनको पता होगा कि ट्रैफिक जो है वो कितना धीरे धीरे कम होता जा रहा है बैंक में। मीन्स आज से कुछ सालों पहले देखें तो कोविड से पहले तो बैंक में लोग बहुत ज़्यादा जाया करते थे, लेकिन आज कोविड के बाद खास करके कम जाना पड़ता है क्योंकि जी पे आ गया है या फिर फ़ोन पे आ गया है, एटीएम्स हैं हर जगह पर, तो चीज़ें जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा चेंज हो रही है। लॉन्ग टर्म लाइफस्टाइल चेंजेस आएंगे। बिग क्राउडेड सिटीज़ में जो बड़े बड़े कमर्शियल प्रोजेक्ट्स हैं वो भविष्य में खाली होंगे, क्योंकि लोग जो है वो वहाँ पर उतना ज़्यादा मीन्स अब रिक्वायरमेंट नहीं होगी इतनी ज़्यादा ऑफिस की। रिलायंस के देखिए, रिलायंस ने गुजरात का जो कच्छ है तो वहाँ पर 1800 स्क्वायर किलोमीटर की ज़मीन जो है वो ख़रीदने वाले सरकार से, गुजरात सरकार से ऐसा ऐसा रिपोर्ट किया है, ऐसा न्यूज़ में था। और ये ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट के लिए, ये पता है कितना बड़ा एरिया हो गया, ये जो पूरा दिल्ली है, दिल्ली से भी एक बड़ा एरिया जो है उसमें ये ग्रीन प्रोजेक्ट किया जाएगा। ओला जैसी कंपनीज ई स्कूटर्स में आ चुकी हैं। Travel and hospitality segment change होगा। ऑफिस वेयर, जो ऑफिस के लिए कपड़े हैं, सूट्स, बिजनेस सूट्स एक्सेट्रा, तो ये सारी चीज़ों की मार्केट भी कम होगी। सिनेमा हॉल्स वर्सेस ओटीटी, ये आज भी हमें देखने को मिल रहा है। तो India भले ही लेट कमर है, जो अनप्लान्ड एडवांटेज India को मिलेगा ये ज़बरदस्त मिलेगा। जो पुरानी चीज़ें जो है वो जाएगी और नई चीज़ें आएगी। बशर्त है कि हम इस बदलाव को एक्सेप्ट करने के लिए और इसमें जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उसको एक्सप्लोर और एक्सप्लॉइट करने के लिए अगर तैयार हैं तो हमारा फ़ायदा होगा, वरना फिर फॉरेन की कंपनीज जो हैं वो ये सारी चीज़ें जो हैं उसका फ़ायदा उठाएगी। ट्रेड टैक्टिक्स The Hindu का ये आर्टिकल है। दोस्तों, आने वाले समय में भारत सरकार नई Foreign Trade Policy जो है वो लॉन्च करने वाली है। जो इसके पहले की थी उसको 2015 में लॉन्च किया था, 2020 में इसका अंत होने का मीन्स अंत था, मीन्स एंड डेट इसकी 2020 में थी, लेकिन कोविड की वजह से फिर इसको एक्सटेंड किया गया और फिर इसको और ज़्यादा एक्सटेंड किया गया। थर्टीथ सितंबर इसकी अब लास्ट डेट है, तो उस समय means by the end of this month सरकार नई फॉरेन पॉलिसी जो है, Foreign Trade Policy जो है उसको अनाउंस करेगी। तो हम क्या चाहते हैं, हम और ज़्यादा एक्सपोर्ट करें, इंपोर्ट जो है वो जितना कम हो उतना करें, राइट। चाइना पर लेस डिपेंडेंट रहे और दूसरे देश जो चाइना को छोड़ के अपना सेटअप दूसरे देशों में करना चाहते हैं तो उनको यहाँ पर इन्वाइट करें। तो ये सारी स्ट्रेटेजीज जो है उसमें कवर होगी। लास्ट जनवरी भारत सरकार ने एक W T O compliant export incentive scheme launch की। तो इसमें क्या है कि अगर आप भारत से कोई चीज़ एक्सपोर्ट करते हैं तो आपने जो सामान पर जीएसटी दी है तो ये टैक्सेस जो है वो वापस आपको दिए जाते हैं, क्योंकि अब ये सामान जो है वो दूसरे देश में जा रहा है, तो जो भी टैक्स आपने पे किया तो रिफंड जो है वो आपको मिल जाएगा, एक्सपोर्टर को ये रिफंड जो है वो मिल जाए। तो ये डब्ल्यू टी ओ कंप्लाइंट स्कीम है, एक्सपोर्ट इंसेंटिव स्कीम। तो ये चीज़ जो है इसको लास्ट जनवरी से किक इन कर दिया है। अब बहुत सारे मीन्स आंकड़े अगर हम देखें एक्सपोर्ट के तो अच्छे जा रहे हैं, राइट। बहुत ही क्विकली मैं अगर आपको बता दूं तो जो स्लो डाउन और रिसेशन का जो ख़तरा है तो ये ख़तरा मंडरा रहा है, कोई डाउट नहीं है, लेकिन फिर भी बिजनेस जो है वो ठीक ठाक चल रहा है। अब देखते हैं कि नई पॉलिसी जो है उसमें क्या क्या बड़े बड़े बदलाव हमें देखने को मिलते हैं। विल वेट एंड वॉच और उसका एक थरो एनालिसिस करेंगे, right. A great show, Times of India का ये आर्टिकल है। भारत की Supreme Court के बारे में जस्ट इमेजिन कीजिए कि कोई बड़ा ऐसा केस चल रहा है और आप पूरा उस केस को देख सके। ना तो आप लॉयर हैं, ना तो आप कोर्ट में बैठे हुए हैं, ना तो आप रेगुलर कोर्ट अटेंडी हैं, राइट। आप इनफैक्ट दिल्ली या फिर भारत में नहीं है, बेसिकली ऑनलाइन कोर्ट की बात हो रही है कि आप ऑनलाइन पूरी प्रोसीडिंग जो है उसको लाइव में देख सकें। Supreme Court का ये डिसीजन है कि you know Supreme Court Supreme Court decision that constitution bench hearings will be live streamed, कि Constitution बेंच हियरिंग्स जो है वो लाइव स्ट्रीम होगी और धीरे धीरे दूसरी चीज़ें भी लाइव स्ट्रीम होगी। तो ये एक बहुत ही अच्छा स्टेप है। द थिंग इज़ कि सिटीजन्स जो है उनको पता चलेगा कि Supreme Court कैसे काम कर रही है और you know governance और इन सारी चीज़ों को लेकर लोगों का इंटरेस्ट और बढ़ेगा। इसके साथ Supreme Court के जजेस और जो बड़े लॉयर्स हैं तो उनकी अकाउंटेबिलिटी भी बढ़ेगी। तो ये कुछ इसके पॉजिटिव्स हैं। नेगेटिव्स के बारे में ये भी कह सकते, मीन्स दूसरी एक चीज़ जो है नेगेटिव्स पर भी हम आएंगे, लेकिन उससे पहले Supreme Court और हाई कोर्ट्स के पास और कोई ऑप्शन भी नहीं है। वर्चुअल हियरिंग्स जो है इससे बहुत सारे केसेस जो हैं उनको हैंडल किया जा सकता है। और लास्ट ईयर ही Supreme Court ने फिर ये लाइव स्ट्रीमिंग कोर्ट प्रोसीडिंग जो है इसके रूल्स को भी इश्यू किया था। ओडिशा, गुजरात, कर्नाटक और दूसरी हाई कोर्ट्स ने काफ़ी अच्छी तरीके से परफॉर्म भी किया है इसमें। और जो लिटिगेंट्स जो कोर्ट पर नहीं आ सकते, फिजिकली नहीं प्रेजेंट हो सकते, तो लाइव स्ट्रीमिंग जो है it's a great enabler, right. अब यहाँ पर एक और चीज़ जो हमें ध्यान में रखनी है कि ग्लिच फ्री लाइव स्ट्रीमिंग होनी चाहिए, राइट। और आज के ज़माने में जो सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हैं उनको भी ऑन बोर्ड आने की ज़रूरत है। कुछ इसके बारे में कहा जाता है कि कुछ पॉलिटिकल सेवी लॉयर्स जो हैं वो कुछ अपने मीन्स वो you know लोगों को अट्रैक्ट करने की अपनी तरफ अपना नाम जो है वो बढ़ाए गए, क्योंकि वो ऑनलाइन अब आ चुके हैं। कुछ Supreme Court की प्रोसीडिंग्स के फुटेज को एडिट किया जा सकता है, राइट। तो ये सारी चीज़ें हैं, लेकिन लाइव स्ट्रीमिंग के बहुत सारे फ़ायदे भी हैं। और जो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट है, यूके की Supreme Court है, लंबे समय से वो लाइव स्ट्रीमिंग जो है वो प्रोवाइड करते आए हैं। The popularity of Karnataka's High Court hijab ban hearings suggested that Supreme Court's Constitution bench hearings will have to borrow a term from the TV industry, high TRP. That's good news for India. Means यहाँ पर इस नोट से एंड होता है ये आर्टिकल, बट uh, ये अच्छी बात है कि लाइव स्ट्रीम होगी, फिर धीरे धीरे सारी चीज़ें लाइव स्ट्रीम, तो अवेयरनेस भी क्रिएट होगी उतनी ज़्यादा। तो this is a good decision by Supreme Court. And that's basically everything in today's discussion dear friends. आपके लिए एक प्रश्न है, पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद इसको देख लीजिएगा, वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। And I will see you soon with some more interesting videos today. Till then enjoy your studies, God bless you all, जय हिंद।